जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं PRAYAGRAJ EDUCATION के यूट्यूब चैनल को। मित्रों, हम लोग YOUTH PUBLICATION की पुस्तक से चैप्टर संख्या उनतीस के प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है यूरोपीयआधुनिक पुनर्जागरण कालीन कलाकार। इस चैप्टर में हम लोगों ने तीस प्रश्नों को सॉल्व किया है, इकतीस प्रश्नों को, और आज प्रश्न संख्या बत्तीस से आगे बढ़ेंगे। और इस चैप्टर में यूरोप से संबंधित जितने भी कलाकार हैं उन सभी कलाकारों के बारे में बताया गया है, उनकी कृतियों के बारे में बताया गया, उनके प्रश्न आए हैं इस प्रश्न में। तो हम लोग विस्तार से इन सभी प्रश्नों को व्याख्या सहित देख रहे हैं और जि-, जिन भी प्रश्नों में हमको चित्र की आवश्यकता पड़ रही है, इन चित्रों को भी आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। तो आप सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अवश्य चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आप सभी के सहयोग से ही हमें प्रेरणा मिलती है काम को बेहतरीन तरीके से करने के लिए। तो आप सभी का सहयोग बना रहे, इसके लिए आप लोग चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए। चलते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। आज का पहला प्रश्न प्रश्न संख्या बत्तीस है। बत्तीस नंबर का प्रश्न आपसे कह रहा है कि वीनस ऑफ अर्बाइनो का चित्रकार कौन है? तो वीनस ऑफ अर्बाइनो का चित्रकार टीसियन है और इस चित्र को हम आपको दिखा दे रहे हैं। वीनस ऑफ अर्बाइनो ये है और वीनस ऑफ अर्बाइनो के चित्रकार हैं टीसियन। और टीसियन चौदह सौ पचासी ईस्वी में इसका जन्म हुआ था। टीसियन का इटली में इसका जन्म हुआ था। थोड़ा सा टीसियन के बारे में देख लीजिए। टीसियन, टीसियन भी इटली का कलाकार है और चौदह सौ पचासी ईस्वी में इसका जन्म हुआ है। आपके सामने वीनस ऑफ अर्बाइनो या वीनस ऑफ उर्बाइनो उर्बिनो चित्र आपके सामने मैंने दिखाया है और ये इटली का कलाकार है। इसके प्रमुख जो प्रमुख चित्र है जो है वो अपवित्र प्रेम है, अपवित्र प्रेम, प्रेम और कुमारी का स्वर्गवास, कुमारी का स्वर्गवास, इसके साथ ही यूरोपा का सीलभंग, यूरोपा का सीलभंग और इसके साथ कांटों का ताज, कांटों का ताज, इसके कुछ प्रमुख चित्र हैं और इन्हीं सब टॉपिक्स से ही प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके जन्म के बारे में, जन्म कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था और इसके प्रमुख चित्र।
के बारे में पूछा जाएगा। इससे ज़्यादा टीसीएन के बारे में नहीं पूछा जाएगा और जब इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा तो इसके बारे में कहानी जानने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है हम लोगों को, ठीक है। तो जितने भी प्रश्न टीसीएन से पूछे जाएंगे वो आप सभी के सामने है और एक आपके सामने मैंने दिखाया ही है कि आ, क्या नाम है कि वीनस ऑफ अर्बिनो इसकी चित्र इसका चित्र रहा है टीसीएन का। तो पहले प्रश्न संख्या बत्तीस का सही जवाब हो जाएगा option number D, Titian Venus of Urbino का कलाकार है। कौन से दो कलाकारों ने कुछ महान कार्यों को अधूरा छोड़ दिया था? लियोनार्डो दा विंची और माइकल एंजेलो, इन दोनों ने एक इन दोनों ने एक चित्र को अधूरा छोड़ दिया था। वो चित्र है फ्लोरेंस के राजा ने फ्लोरेंस की विजय की स्मृति के रूप में एक दृश्य बनाने के लिए कहा था। तो लियोनार्डो ने और माइकल एंजेलो ने पहले इन दोनों को अलग अलग समय कहा था और दोनों ने अधूरा छोड़ दिया। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चौंतीस नंबर प्रश्न की ओर चल रहे हैं। कह रहा है इटली में पंद्रहवीं सदी के की कला शैली को क्या कहा जाता है? पंद्रहवीं सदी में यूरोप में या इटली में जो कला शैली प्रचलित हुई उसे कहते हैं पूर्व पूर्व उत्थापन कला या हाई रेनेसा पीरियड कहते हैं, उच्च पुनर्जागरण काल भी कहते हैं इसको, ठीक है। पैंतीस नंबर का प्रश्न कह रहा है कि आदम की उत्पत्ति, आदम की उत्पत्ति के बारे में कल हम लोग हम लोगों ने देखा है कि आदम की उत्पत्ति एक छत पे बना हुआ है, क्रिएशन ऑफ एडम के नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं, माइकल एंजेलो का है, माइकल एंजेलो ने इसको बनाया है क्रिएशन ऑफ एडम के नाम से। और इसके बारे में हम लोगों ने कल भी इस चित्र को देखा था, अगर आपको याद हो तो ठीक है, नहीं तो ये चित्र आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। एक मिनट रुकिए। सिस्टीन चैपल की छत पे ही तो है creation of Adam, Sistine chapel की छत पे ही है क्रिएशन ऑफ एडम, तो वहीं पे चित्रित किया गया है। ये देखिए क्रिएशन ऑफ एडम यहीं पे चित्रित किया गया है सिस्टीन चैपल की छत पे, ठीक है। माइकल एंजेलो ने इसको बनाया है। अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। प्रश्न संख्या छत्तीस छत्तीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि फ्लोरेंस बैप्टिस्टी या बपतिस्मा कक्ष, बपतिस्मा कक्ष के दरवाजे किसके द्वारा डिजाइन किए गए हैं? बपतिस्मा एक प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया एक संस्कार कह सकते हैं, ईसाइयों में संस्कार चलता है वो बपतिस्मा संस्कार। इसके माध्यम से इसको नामकरण संस्कार भी कहते हैं। इस प्रक्रिया, इस संस्कार के माध्यम से किसी भी व्यक्ति को, छोटा बच्चा हो या उस बड़ा बच्चा हो, तो उसको पवित्र करने के लिए जल का छिड़काव करते हैं या जल में उसको डुबोते हैं। ये बपतिस्मा संस्कार आपके सामने दिख रहा है। देखिए इसके ऊपर जल छिड़का जा रहा है और यहाँ पे एक बच्चे को उसका नामकरण किया जा रहा है और इसको जल में डुबोया जा रहा है, ठीक है। और बपतिस्मा संस्कार में क्या किया जाता है कि जैसे कोई छोटा बच्चा है उसको उसके ऊपर पानी डाल दिया जाता है, शिशु शिशु होता है, उसको उसके ऊपर पानी डाल दिया जाता है या उसको पानी में ही डाल दिया जाता है तो उसका उस बपतिस्मा संस्कार कहलाता है। ये नामकरण का संस्कार है। ऐसा माना जाता है कि एक संत थे, उस संत का नाम था जॉन, जॉन बैप्टिस्ट, जॉन बैप्टिस्ट एक संत का नाम था। उन्होंने यीशु को, यीशु का बपतिस्मा किया था, तभी से वो संस्कार चलने लगा है। और ये एक प्रतीक होता है कि ईसाई की सार्वभौमिकता को प्रदर्शित करने के लिए और उनके बीच एकता को प्रदर्शित करने के लिए बपतिस्मा संस्कार किया जाता है। आप सभी जान गए होंगे बपतिस्मा संस्कार क्या है। तो बपतिस्मा कक्ष एक है, बपतिस्मा कक्ष है। प्रश्न पूछा है कि बपतिस्मा कक्ष के दरवाजे को किसने चित्रित किया? तो बपतिस्मा कक्ष के दरवाजे को लारेंजो गिबर्टी ने चित्रित किया है। लारेंजो गिबर्टी ने इसको चित्रित किया है। और ला, लारेंजो गिबर्टी का जो जन्म हुआ है तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ, लिखा हुआ है तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी में इनका जन्म हुआ है। इटली के कलाकार हैं। इनकी प्रसिद्ध कृतियां हैं Gates of Paradise, Saint John और the Baptist, San Matteo, San Matteo और सेंटो स्टिकानो और नॉर्थ डोर्ज इत्यादि इनकी प्रमुख कृतियां रही हैं लारेंजो गिबर्टी की। सैंतीस नंबर के प्रश्न की ओर चल रहे हैं। कह रहे हैं तैल चित्रण विधि का आविष्कार कौन किया था? तो जॉन वान आइक का नाम आता है और आइक बंधु दोनों का, मतलब आइक बंधु हैं, दो भाई हैं, उनका नाम आता है। मेन नाम आता है जॉन वान आइक का और उसके बाद आता है यान वान आइक, दोनों का नाम आता है जॉन और यान, इन दोनों का नाम आता है और दोनों के नाम से ही जाना जाता है तैल चित्रण प्रणाली की शुरुआत। तेरह सौ नब्बे के आसपास इनका जन्म हुआ था। प्रश्न संख्या अड़तीस की ओर चल रहे हैं। कह रहे हैं मोनालिसा चित्र किसके द्वारा चित्रित किया गया है? मोनालिसा के बारे में सभी लोग जानते होंगे, इनके बारे में बताने की आवश्यकता नहीं। लियोनार्डो ने इसका चित्रण किया है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। उनतालीस नंबर प्रश्न कह रहे हैं सिस्टीन चैपाल की छत का भित्ति चित्र, जिसको अभी मैंने दिखाया था क्रिएशन ऑफ एडम वाला, आदम की उत्पत्ति ये लिखा हुआ है। आदम की उत्पत्ति के भित्ति चित्र या क्रिएशन ऑफ एडम में जो बना हुआ है, मतलब सिस्टीन चैपाल की छत में क्रिएशन ऑफ एडम बना हुआ है। भित्ति चित्र को किस चित्रकार ने बनाया है? सभी जानते होंगे Michael Angelo. Option number B इसका सही जवाब। चालीस नंबर के प्रश्न की ओर चल रहे हैं। चालीस नंबर प्रश्न आपके सामने है और चालीस नंबर के प्रश्न कह रहे हैं वेनिस का राफेल किसे कहा जाता है? राफेल के बारे में सभी लोग जानते हैं, राफेल को पुनर्जागरण का प्रणेता कहा जाता है और वेनिस का राफेल कहा जाता है पाओलो वेरोनीज को। पाओलो वेरोनीज को वेनिस का या वेनिस का राफेल कहा जाता है।
और इकतालीस नंबर प्रश्न की ओर चल रहे हैं। इकतालीस नंबर प्रश्न आपके सामने, आ जाओ भाई। इकतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है Christ on the throne being mocked. देखिए एक ईसाई धर्म में, ईसाई धर्म के जो प्रणेता है यीशु, यीशु को जब सूली पे चढ़ाया जा रहा था उसके पहले उनको खूब प्रताड़ित किया गया था, ऐसा मानना है। तो उनको खूब प्रताड़ित किया गया तो उसके चित्र को चित्रित किया गया है। अल्ब्रेख्त ड्यूरर ने इसको चित्रित किया है। आपके सामने ये चित्र दिख रहा है, Christ on the throne being mocked, मतलब इनको खूब चिढ़ाया जा रहा है, इनकी दाढ़ी देखिए खींच रहे हैं लोग और मतलब खूब प्रताड़ित कर रहे हैं जो जितना कर सकता था। ये हाथ उठाया मारने के लिए, इनके कान में फूक रहा है, ये हाथ उठाया मारने के लिए, इनकी दाढ़ी खींच रहा है, ये अपना जो कुछ भी जिससे जो बन रहा था, देखिए लिखा हुआ है एडी, मतलब अल्ब्रेख्त ड्यूरर ने इसको चित्रित किया है, Christ on the throne of being mocked. ये चित्र है, ये यीशु हैं यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये यीशु बैठे हुए हैं। शायद आपको सही से न दिख रहा हो तो आप थोड़ा सा रिजोल्यूशन को बढ़ा लीजिएगा, ये आपको दिख रहे होंगे यीशु, यीशु को ये सब परेशान कर रहे हैं अपना, ठीक। तो इसको बना, बनाया है, चित्रित किया है अल्ब्रेख्त ड्यूरर ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। हाँ, बयालीस नंबर प्रश्न कह रहा है लारेंजो गिबर्ती एक इतालवी क्या था। अभी लारेंजो गिबर्ती के बारे में हम लोगों ने देखा और इनके जन्म के बारे में हम लोगों ने देखा, इटली के कलाकार हैं, तेरह सौ अठहत्तर में इनका जन्म हुआ है। तो ये कहा जा रहा है कि लारेंजो गिबर्टी एक इटालवी क्या थे, तो पहली बात तो ये शिल्पकार थे और वास्तुकार भी थे, शिल्पकार वास्तुकार दोनों थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा, लारेंजो गिबर्टी एक शिल्पकार और आपके वास्तुकार दोनों थे। ठीक, तिरालीस नंबर के प्रश्न की ओर चल रहे हैं। तिरालीस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि द ट्रिब्यूटी मनी, मतलब कि ट्रिब्यूटी मनी में धन को, धन को बांटा जा रहा है, धन को आ, मतलब बांटा जा रहा है। शीर्षक वाले चित्र को किसने चित्रित किया है? इसको चित्रित किया है मसाचो ने। देखिए ये चित्र आपके सामने है और इस चित्र को कहते हैं the tribute money. The tribute money है और इसमें देखिए तीन चित्र दिख रहे हैं, एक यहाँ पे है, मतलब तीन एपि, एपिसोड के चित्र यहाँ पे दिख रहे हैं और ये पीटर है और ये यीशु है, लोगों से मिल रहे हैं और यहाँ पे मछली के मुंह से पीटर कुछ निकाल रहा है। ठीक है, तो ये चित्र आपको यहाँ पे तीन एपिसोड के चित्र यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं और द ट्रिब्यूट मनी को बनाया है मसाचो ने और ये भी इटली का कलाकार है। इटली के फ्लोरेंस में इसका जन्म हुआ। ऐसा लगता है कि इटली के फ्लोरेंस में, इटली के फ्लोरेंस शहर में चौदहवीं, पंद्रहवीं शताब्दी में कलाकारों का एक रेला तैयार हो चुका था। वहाँ पे बहुत महान महान कलाकार जन्म ले रहे थे। ऐसा आप देख, ऐसा आप देख भी रहे होंगे कि इटली के जो भी महान कलाकार हैं चौदहवीं, पंद्रहवीं शताब्दी या सोलहवीं शताब्दी के आसपास के, वो ज़्यादातर महान कलाकार सब इटली से ही जन्म ले, इटली के फ्लोरेंस शहर से बेसी मूल रूप से ज़्यादातर लोग जन्म ले रहे थे। तो इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर मसाचो ने तैयार किया था इस चित्र को, द ट्रिब्यूट मनी को। अगला प्रश्न है, लियोनार्दो द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित में से किसे देवी समानुपात द डिवाइन प्रोपोर्शन के रूप में जाना जाता है? द डिवाइन प्रोपोर्शन एक थ्योरी है, द डिवाइन प्रोपोर्शन एक थ्योरी है और इस थ्योरी के माध्यम से लियोनार्दो लियोनार्दो आप तो जानते हैं कि एक चित्रकार थे और इंजीनियर भी थे, मतलब पढ़े लिखे आदमी थे। तो इन्होंने एक थ्योरी दिया था द डिवाइन प्रोपोर्शन, मतलब एक अनुपात के बारे में इन्होंने कहा था के रूप में जाना जाता है। तो द गोल्डन रेशियो को, रेशियो नहीं रेशियो होगा, द गोल्डन रेशियो को द डिवाइन प्रोपोर्शन के नाम से जाना जाता है। इस अनु, इस रेशियो में क्या होता है, जैसे कि इनका ये कहना है, इनका क्या ये सार्वभौमिक सत्य भी है, ये कहना है the golden the golden ratio में ये बताया गया है, इसको फाई से प्रदर्शित करते हैं, गणित में फाई से इसको फाई कहते हैं, पी एच I phi से प्रदर्शित करते हैं। इनका ये कहना है कि जैसे दो डिजिट दिए हुए हैं, दो डिजिट ए और बी दिया हुआ है, और ख़ास बात यह है कि ए बी से बड़ा है और बी ज़ीरो से बड़ा है, मतलब कोई भी संख्या शून्य नहीं है और शून्य से छोटी भी नहीं है। तो ये कहा जा रहा है कि A is greater than B is greater than शून्य। तो इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, एक रेखा को खींचते हैं और इसको ए मान लेते हैं, इसको बी, तो ए बी से बड़ा है और यहाँ तक जो है पूरा इसको ए प्लस बी हम कह सकते हैं। तो अब देखिए इनका इनका ये कहना है, द गोल्डन रेशियो का कहना है, मतलब लियोनार्दो का कहना है इसके माध्यम से कि जैसे कि इस अनुपात में ए बटे बी, मतलब जो बड़ी वाली संख्या है उसके बटे छोटी वाली संख्या का अनुपात बड़ी वाली संख्या प्लस छोटी वाली संख्या बटे बड़ी वाली संख्या के बराबर होगा, और ये जो अनुपात दिख रहा है इसको फाई से प्रदर्शित किया जाएगा। यही है द गोल्डन रेशियो. मतलब इनका ये कहना है कि अगर दो संख्या हैं, दो डिजिट हैं और दोनों डिजिट ज़ीरो से बड़ी हैं और एक डिजिट जो छोटी वाली से बड़ी है उसका जो अनुपात निकाला जाएगा, मतलब यहाँ पे ए बड़ा है तो ए बटे बी बराबर ए प्लस बी बटे ए बराबर फाइव, ये गोल्डन रेशियो कहलाता है।
इसको लियोनार्डो ने बताया था। इसको इन्होंने कहा, हालाँकि अब इसको द गोल्डन रेशियो के नाम से जाना जाता है, लेकिन इसका इन्होंने नाम दिया था द डिवाइन प्रोपोर्शन, इन्होंने नाम दिया था लियोनार्डो ने। पैंतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है, बालों के चित्रकार के लिए विशेष रूप से कौन प्रसिद्ध है? इनके लिए प्रसिद्ध है अल्ब्रेक्तो ड्यूरर। अल्ब्रेक्तो ड्यूरर इसके लिए प्रसिद्ध कलाकार हैं। और आ, क्या नाम है कि ड्यूरर साहब ने बालों के बालों ड्यूरर साहब को बालों के चित्रकार के रूप में जाना जाता है। छियालीस नंबर प्रश्न की ओर चल रहे हैं और छियालीस नंबर प्रश्न आप सभी के सामने आ रहा है। कह रहा है कि तैल रंगों का आविष्कारक किसे माना जाता है? तैल रंगों का आविष्कार किसने किया था? तो वान आइक बंधु ने किया था। <clears throat> जान वान आइक और या, यान वान आइक दोनों ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। <clears throat> सैतालीस नंबर प्रश्न करें, वह चित्रकार जो वास्तुकार और मूर्तिकार भी था। तो देखिए यहाँ पे वास्तुकार और मूर्तिकार के रूप में माइकल एंजेलो जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। <clears throat> अड़तालीस नंबर प्रश्न कह रहा है माइकल एंजेलो जाने जाते हैं। माइकल एंजेलो मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं। ये समीक्षक नहीं है, ग्राफिक कलाकार और काष्ठकार नहीं है, ये मूर्तिकार है। इनकी प्रसिद्ध मूर्ति डेविड है जो कि इटली में स्थित है, डेविड। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। उनचास नंबर प्रश्न कह रहा है सिस्टीन चैपल की छत माइकल एंजेलो ने जिसका निर्माण किया था, की छत किस देश से संबंधित है? ये इटली के रोम में स्थित है, इटली की राजधानी रोम वहीं पे स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। पचास नंबर के प्रश्न की ओर चल रहे हैं, माइकल एंजेलो ने मानव देहाकृतियों को कितने भागों में विभाजित किया है? देखिए माइकल एंजेलो ने मानव देह आकृति को आठ भागों में विभाजित किया है और नारी आकृति को साढ़े सात भागों में विभाजित किया है। जैसा कि हम लोग भारत के विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्रसूत्र में देखते हैं कि मनुष्य के शरीर को इसमें कुछ कुछ प्रकार में विभाजित किया है। जैसे कि भारत में विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्र सूत्र में लिखा गया है कि मनुष्य के शरीर को, मनुष्य के शरीर की बनावट को पांच तरीके से क्लासिफिकेशन किया जा सकता है। पहला हो गया बालक, और दूसरा हो गया कुमार या वामन, कुमार या वामन, और तीसरा माना जाता है मानव, चौथा राक्षस, राक्षस या भैरव, चार हो गए। पांचवा माना जाता है आपका असुर, चार हो गए, पांचवा असुर माना जाता है। और इसको मानव शरीर मानव शरीर की बनावट में बालक जो रूप है, जैसे कृष्ण हो गए बालपन में और राम हो गए बचपन के तो इसको पाँच ताल में विभाजित किया गया है। मतलब पाँच ताल जो होगा, व्यक्ति वो बालक उसका कदकाठी है, बालक की कदकाठी है। अगर वही आठ ताल का हो जाए जिसे मानव, जिसे वामन माना गया है और आ, क्या नाम है कि वामन और कुमार माना गया है, जैसे कि विष्णु का वामन अवतार वो आठ ताल का है, मानव अवतार में दस ताल माना गया है और राक्षस या भैरव ताल में, राक्षस और भैरव स्वरूप में, जैसे कि भगवान शिव का भैरव रूप वो माना जाता है, इसमें इसमें बारह ताल आते हैं और असुर में सोलह ताल आते हैं और जो ताल है एक ताल बराबर, एक ताल बराबर माना जाता है एक सिर, और ऐसा माना जाता है कि एक सिर में बारह अंगुल होते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर भी इन्होंने क्लासिफिकेशन किया है माइकल एंजेलो ने, और इन्होंने उसी तरीके से कहा है मनुष्य के शरीर में मानव आकृति आठ ताल की होगी। इन्होंने भी आठ ताल, एक ताल को मनुष्य के एक सिर के बराबर ही कहा है और महिला में साढ़े सात ताल महिला की लंबाई होगी। ठीक है, तो इस तरीके से जैसा कि भारत में विचारधारा है विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्र सूत्र में, उसी तरीके से माइकल एंजेलो ने भी इसको क्लासिफिकेशन किया है, इसके बारे में चर्चा किया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर मानव देहाकृति ऑप्शन नंबर आठ मतलब बी इस, डी इसका सही जवाब हो जाएगा, आठ ताल या आठ इकाई, आठ इकाई आठ भाग इनको कह सकते हैं। ये इन्होंने भागों में विभाजित किया है, इकाइयों में विभाजित किया है और भारत में ताल में विभाजित किया गया है। हाँ, तो प्रश्न संख्या इक्यावन की ओर चल रहे हैं। इक्यावन नंबर प्रश्न कह रहा है कि आयल कलर की खोज किसने किया था? वॉन आइक ब्रदर्स ने किया था। बावन नंबर प्रश्न कह रहा है कि एक मिनट, हाँ, कह रहा है चित्रों के कालक्रम के अनुसार इनको सेट करना है और ये यूजीसी में पूछा गया प्रश्न है और इस प्रश्न में देखिए लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ट्रिनिटी ऑफ मनी या होली ट्रिनिटी मसाचो के द्वारा इसको बनाया गया चौदह सौ छब्बीस ईस्वी में और बर्थ ऑफ वीनस इसे बोत्तिचेल्ली ने बनाया था और मैंने आपको दिखाया था बर्थ ऑफ वीनस के चित्र को, एक नग्न आकृति है महिला की, तो ये बोत्तिचेल्ली ने बनाया था चौदह सौ पचासी छियासी ईस्वी में और वर्जिन ऑफ द रॉक्स इसको लियोनार्डो ने बनाया था चौदह सौ तिरासी ईस्वी में और लास्ट जजमेंट को माइकल एंजेलो ने बनाया था पंद्रह सौ छत्तीस ईस्वी में।
तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब दिखाया गया है। आगे चलते हैं तिरपन नंबर प्रश्न, मानवतावाद किसकी कुंजी है? मानवतावाद पुनरुत्थानवाद की कुंजी है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, और अगला प्रश्न चौवन नंबर का प्रश्न है, कह रहा है कि इसमें इस चित्र में कितने एपिसोड चित्रित किए गए हैं। ये जो चित्र है द ट्रिब्यूट मनी का चित्र है, मैंने आपको दिखाया है कि ये द ट्रिब्यूट मनी का ये चित्र है। वो चित्र यहाँ पे आपको जो दिख रहा है वो साफ साफ नहीं दिख रहा है, मैं उसको आ, कलर में दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। देखिए ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये तीन भाग, मैंने कहा तीन एपिसोड में द ट्रिब्यूट मनी को बनाया गया है। द ट्रिब्यूट मनी को तीन एपिसोड में बनाया गया है। पहला ये पीटर मिल रहे हैं, दूसरा यीशु है और तीसरा इधर मछली से, मछली के मुंह से निकालते हुए कुछ दिख रहे हैं पीटर। तो देखिए यहाँ पे आपको दिखा दे, ये है, यही चित्र है। इसको आप देखिए यहाँ पे एक भाग में इसको बना दीजिए, दूसरे भाग में और तीसरे भाग में। देखिए पहले भाग में क्या है कि पीटर मछली के मुंह से पैसा निकाल रहा है, दूसरे भाग में यीशु अपने शिष्यों के साथ मिल रहे हैं और तीसरे भाग में टैक्स कलेक्टर के साथ में पीटर खड़ा हुआ है। ये टैक्स कलेक्टर है, ये पीटर है, ठीक है। तो और यहाँ पे पीटर यहाँ पे खड़ा हुआ है, पीटर यहाँ पे भी है और पीटर यहाँ पे मछली के मुंह से पैसे निकाल रहा है ट्रिब्यूट मनी में। हाँ, तो बात ये हो रही इसमें तीन एपिसोड दिखाए गए हैं और तीनों एपिसोड के बारे में मैंने बताया। पीटर इसमें मछली के मुंह से पैसे निकाल रहा है, यहाँ पे यीशु अपने शिष्यों के साथ मिल रहे हैं और पीटर यहाँ पे जो टैक्स कलेक्टर है उसके साथ बातचीत कर रहा है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे हम बात करें तो अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पचपन, कह रहा है रोम स्थित संगमरमर में निर्मित विश्व विख्यात मूर्ति शिल्प मोजेज किसकी रचना है? मोजेज को माइकल एंजेलो ने बनाया है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। हाँ, तो अगले प्रश्न की ओर चले। छप्पन नंबर का प्रश्न कह रहा है कि उन चित्रकारों को पहचानिए जो जर्मन पुनर्जागरण से संबंधित हैं। तो अल्ब्रेख्त ड्यूरर और लुकास क्रनेख ये दोनों कलाकार हैं। अल्ब्रेख्त ड्यूरर और लुकास क्रनेन क्रनेख ये दोनों कलाकार हैं जो कि जर्मन पुनर्जागरण से संबंधित कलाकार हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। सत्तावन नंबर प्रश्न कह रहा है लियोनार्डो की कृति अंतिम भोज द लास्ट सपर। इस चित्र को मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये है द लास्ट सपर चित्र जो कि जब यीशु को सूली पे चढ़ाया जा रहा था, ये घटना है शुक्रवार की, शुक्रवार को उनको चढ़ाया जा रहा था और बृहस्पतिवार की शाम की घटना है। ये सभी अपने शिष्यों के, ये अपने सभी शिष्यों के साथ यहाँ पे रात्रि भोजन ले रहे हैं। द लास्ट सपर का मतलब ये होता है कि अंतिम भोज, रात्रि का जो भोज होता है उसे उसे सपर कहते हैं। तो लास्ट सपर मतलब अंतिम भोज, इनका अंतिम भोजन था। उसके बाद फिर ये घटना हुई, सुबह से शाम तक में इनके ऊपर मुकदमा चले, तीन चार मुकदमे चले थे और उसके बाद फिर इनको फांसी मतलब कि क्रूसीफाई कर दिया गया था, क्रूस पे चढ़ा दिया गया था। इनके साथ में यहाँ पे पीटर भी आपको दिखाई देगा, ये पीटर है शायद, यही है जो भी हो। तो यहाँ पे अपने शिष्यों के साथ आखिरी बार भोजन कर रहे हैं और यहीं पे अपने शिष्य पीटर से कहते हैं कि तुम कल कल मेरे ऊपर केस चलेगा और कल मेरी गिरफ्तारी होगी और तुम मुझे पहचानने से मना कर दोगे। तो इन्होंने कहा कि ऐसा तुम अपने से नहीं करोगे, वो ऐसा प्रकृति का देन है, प्रकृति ऐसा आपसे तुमसे करवाएगी, पीटर तुमसे करवाएगी प्रकृति, और तुम ऐसा ही करोगे, मुझे पहचानने से मना कर दोगे। अंत में वही हुआ, ऐसा ऐसा लिखा हुआ है। तो मैं जो लिखा हुआ है उसको मैं बता रहा हूँ, मेरी तरफ से इसमें कुछ भी एड ऑन नहीं किया गया है। तो द लास्ट सफ़र को चित्रित किया गया है लियोनार्डो दा विंची के द्वारा और ये इनकी बहुत प्रसिद्ध कृति है। तो मैं बात कर रहा था इसी प्रश्न पे, प्रश्न संख्या सत्तावन, सत्तावन का सही जवाब हो जाएगा। अच्छा, किस माध्यम में बना हुआ है? तो इसको फ्रेस्को में बनाया गया है, दीवार पे बनाया गया है, फ्रेस्को माध्यम में इसको बनाया गया है। अंतिम भोज को, द लास्ट सपर को विंची ने बनाया है। अट्ठावन नंबर प्रश्न कह रहा है, मानव शरीर की आदर्श आनुपातिक आकृति विट्रीवन फ्रांस की रचना किसने किया है? इसकी रचना किया है लियोनार्डो ने किया है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलते हैं उनसठ नंबर प्रश्न की ओर। उनसठ नंबर प्रश्न कह रहा है, चित्र बसंत का, बसंत की रूपक कथा। ये बसंत की रूपक कथा बोटिसेल्ली की बहुत प्रसिद्ध रचना है और बोटिसेल्ली की ये बहुत प्रसिद्ध रचना है और पंद्रहवीं शताब्दी के अंतिम चरण में आ, इसको इसका निर्माण किया गया था। और ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी इसका सही जवाब हो जाएगा। साठ नंबर प्रश्न कह रहा है, चौदहवीं सदी में पादुआ में बने भित्ति चित्र किस क्रांतिकारी चित्रकार ने बनाए थे? तो इसको बनाया था जियोत्तो ने। जियोत्तो को ही पुनर्जागरण काल का प्रवेता प्रणेता माना जाता है। इसके ये और इसके गुरु थे दोनों लोग को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा, जियोत्तो। ठीक है, तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न इकसठ नंबर का प्रश्न कह रहा है, माइकल एंजेलो की कृति को कालक्रम के अनुसार इसको व्यवस्थित करना है। माइकल एंजेलो की जो कृतियां हैं उन सभी को कालक्रम के अनुसार आप व्यवस्थित करिए। तो यहाँ पे देखिए, पहला है आपका पिएटा, और पहला पिएटा है, पिएटा के बाद डेविड, और डेविड के बाद मोजेस, और उसके बाद फिर राधानीति पिएटा। ये ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। पिएटा, फिर डेविड, फिर मोजेस, फिर आपका राधानीति पिएटा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। प्रश्न संख्या बासठ, बासठ नंबर का प्रश्न आपके सामने है और कह रहा है, कालक्रम के अनुसार इसको भी व्यवस्थित करना है और इसमें birth of Venus, birth of Venus, फिर मोनालिसा, स्कूल ऑफ एथेंस, फिर नूह ऑफ मद, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये सीरीज रहेगा, इसको रटना ही पड़ेगा, रट लीजिए आप लोग। ऑप्शन नंबर बी, बी इसका सही जवाब हो जाएगा। बर्थ ऑफ वीनस, फिर मोनालिसा, फिर स्कूल ऑफ एथेंस, फिर आपका नूह का मद। अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं, तिरसठ नंबर प्रश्न। और तिरसठ नंबर का प्रश्न कह रहा है कि, कि चित्रकारों को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करिए। चित्रकारों को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करिए। तो जियोत्तो को हम लोगों ने देखा था, जियोत्तो को हम लोगों ने देखा था तेरह सौ सैंतीस अड़तीस के आसपास इसका जन्म हुआ था, है ना, तेरह सौ सैंतीस के आसपास। फिर मसाचियो, मसाचियो का चौदह सौ एक में इसका जन्म हुआ था। फिर आ जाता है आपका राफेल, राफेल का जन्म आपका होता है चौदह सौ चालीस के आसपास होता है क्या शायद। और बोत्तिचेल्ली का जन्म होता है चौदह सौ छियालीस ईस्वी में, है ना। तो जियोत्तो पहले आएगा, इसका चौदह सौ इसमें होता है, चौदह सौ तिरासी ईस्वी में इसका जन्म होता है, चौदह सौ तिरासी में राफेल का जन्म होता है, चौदह सौ तिरासी में। और सबसे पहले तो इसमें आ जाएगा आपका तेरह सौ सैंतीस के आसपास का जियोत्तो, जियोत्तो के बाद आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी मसाचो, और मसाचो के बाद आ जाएगा आपका बोत्तिचेल्ली चौदह सौ छियालीस वाला, लाफेल राफेल लास्ट में चौदह सौ तिरासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। चौरासी नंबर के चौसठ नंबर प्रश्न की ओर चल रहे हैं। चौसठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है कालक्रम के अनुसार इनको भी व्यवस्थित करना है। तो यहाँ पे देख रहे हैं फ्रा एंजेलिको जो है तेरह सौ आपके तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में इसका जन्म हुआ था, तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में। उसके बाद दूसरा कलाकार आ जाता है मैंटेगना, मैंटेगना का जन्म तेरह सौ चौदह सौ इकतीस ईस्वी में। फिर आता है बोत्तिचेल्ली, बोत्तिचेल्ली का जन्म हुआ है अभी हम लोग को देखा चौदह सौ छियालीस ईस्वी में। और आ जाता है वेरोचियो, वेरोचियो, वेरोस, वेरोसियो, वेरोचियो का जन्म होता है चौदह सौ पैंतीस ईस्वी में, चौदह सौ पैंतीस ईस्वी में इसका जन्म हुआ। तो यहाँ पे दिखा रहा है कोई भी जवाब इसका सही नहीं है। पैंसठ नंबर प्रश्न कह रहा है कि इनको सुमेलित करना है, मैच द फॉलोइंग. सुमेलित करने के क्रम में देखिए वर्जिन ऑफ द रॉक्स के बारे में हम लोगों ने देखा कि लियोनार्डो की कृति है। सिस्टाइन चैपल के बारे में हम लोगों ने देखा था, Sistine Chapel Titian, Sistine Madonna Chapel तो उसका होता है एंजेलिको का। सिस्टाइन मेडोना, सिस्टाइन मेडोना है टीसिया का।
और मेडोना एंड चाइल्ड ये कृति है राफेल की, चौदह सौ तिरासी वाले, चौदह सौ तिरासी में। और इधर आपका आ जाता है मेडोना ऑफ लॉन्ग नेक, ये है पार्मिजियोनी का, पार्मिजियोनी का ये है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब यहाँ पे दिख रहा है। अगला प्रश्न है छाछठ नंबर का प्रश्न, और छाछठ नंबर का प्रश्न आपके सामने कह रहा है कि सुमेलित करना है। पहला कह रहा है gate of paradise, gate of paradise को बनाया तो गिबर्ती ने, तो दूसरे से मिला देंगे। और बाउंड स्लेव को बनाया माइकल एंजेलिको ने, और थिंकर को रोंदा ने, और द जुकोन को दोनातेल्लो ने बनाया है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। सड़सठ नंबर प्रश्न की ओर चले। सड़सठ नंबर प्रश्न आपके सामने, अच्छा ये सड़सठ नहीं, अच्छा सड़सठ नंबर प्रश्न कह रहा है कलाकारों की कृतियों को से सुमेलित करना है। जॉर्जियोना की, जॉर्जियोना की कृति है द टेम्पेस्ट, चौदह सौ अठहत्तर में जन्म हुआ था, चौदह सौ अठहत्तर से पंद्रह सौ दस। जियोतो मृत ईसा पर विलाप बारह सौ सड़सठ से तेरह सौ सैंतीस तक। पुंसिल पंद्रह सौ चौरानवे सोलह सौ पैंसठ। रेप ऑफ सेवाइंस रुबेंस पंद्रह सौ सतहत्तर से सोलह सौ चालीस। Garden of love. Option number B इसका सही जवाब लिखा है। अगला प्रश्न अड़सठ नंबर का प्रश्न कथन तर्क का प्रश्न है, और कथन तर्क में कह रहा है कि माइकल एंजेलिको की कला में मानव देह को हमेशा शक्तिशाली एवं गव्यात्मक पात्र के रूप में व्यक्त किया गया है। कथन सही है क्योंकि उनका मानना है कि आत्मा आश्चर्यजनक रूप से शक्तिशाली है और देह के पात्र के कैद से मुक्त होने के लिए निरंतर संघर्ष रहता है। आ, इसका आर भी सही होगा, दोनों सही होंगे, यहाँ भले भी लिखा हुआ है। तो चलते हैं उनहत्तर नंबर के प्रश्न के पुनर्जागरण कालीन चित्रकृतियों को कालक्रम के अनुसार इसको व्यवस्थित करना है, और इनका इन चित्र इन चित्र की आकृतियों में जो व्यवस्थित होगा वो होगा the tribute of money, birth of Venus, last supper, creation of Adam, ये सही क्रम होगा। चलते हैं सत्तर नंबर के प्रश्न की ओर। सत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने आ रहा है, कह रहा है कि एक संपूर्ण कलाकार जिसे वास्तु, मूर्ति और चित्र सभी क्षेत्रों में महारत हासिल थी, तो ये महारत हासिल थी। हो जाता तो माइकल लियोनार्डो, लेकिन अगर माइकल एंजेलिको है तो इनका नाम नहीं आएगा, क्योंकि ये लियोनार्डो कहा करते थे कि मूर्ति कला का मूर्ति कला का काम मजदूरों का है।
तो अगर ये न रहते तो ये सही हो जाते। ए सिमाबू किस देश के थे? सिमाबू ऑस्ट्रिया के निवासी थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। बहत्तर नंबर प्रश्न कह रहा है, सीलिंग ऑफ सिस्टाइन चैपल को किस चित्रकार ने बनाया था? माइकल एंजेलिको ने बनाया था। इस चित्र का जो विषय है वो आपका है क्रिएशन ऑफ एडम। तिहत्तर नंबर का प्रश्न कह रहा है, मोनालिसा कलाकृति की पृष्ठभूमि किस पर आधारित है? तो यहाँ पे पृष्ठभूमि में आपको पेड़ पौधे दिखाई देंगे, पेड़ों का भूदृश्य। चौहत्तर नंबर प्रश्न, लास्ट पर किसने चित्रित किया? लियोनार्दो ने। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। पचहत्तर नंबर प्रश्न, कालक्रम के अनुसार इसको व्यवस्थित करना है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आएगा वर्जिन ऑफ रॉक्स पहले आएगा, क्योंकि इसका निर्माण हुआ है चौदह सौ तिरासी में। अरे भाई चौदह सौ तिरासी में वर्जिन ऑफ रॉक्स। दूसरे नंबर पे आ जाएगा द टेम्पेस्ट, ये पंद्रह सौ में बना हुआ है। तीसरे नंबर पे आ जाएगा स्कूल ऑफ एथेंस, पंद्रह सौ आठ नौ में इसका निर्माण हुआ है। The last judgement Michael Angelico का है, ये आपका है माइकल एंजेलिको का, इसका निर्माण हुआ था पंद्रह सौ छत्तीस में। हाँ देख लिए द टेम्पेस्ट ये रचना है आ, क्या नाम है कि जियोर्जियोना का, जियोर्जियोना का। और द स्कूल ऑफ एथेंस ये है राफेल का। वर्जिन ऑफ रॉक्स ये है विंची का, ये तो लिखा हुआ है। ये चारों कलाकार इटली के कलाकार हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब लिखा हुआ है, वर्जिन ऑफ रॉक्स ये आप जान रहे हैं कि विंची का है, विंची का, और चौदह सौ तिरासी में बना हुआ है। द टेम्पेस्ट हम लोग जान रहे हैं कि ये रचना रही है, द टेम्पेस्ट रचना रही है जियोर्जियोना का, जियोर्जियोना पंद्रह सौ के आसपास, जियोर्जियोना। स्कूल ऑफ एथेंस राफेल का और पंद्रह सौ नौ में, और लास्ट में द लास्ट जजमेंट। छिहत्तर नंबर का प्रश्न कह रहा है कि विलोम क्रम में इनको व्यवस्थित करिए। तो यहाँ पे डेविड हो जाएगा, डेविड पिएटा बेकम और Madonna of the stand stairs, ये सही क्रम हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सतहत्तर नंबर के प्रश्न की ओर चल रहे हैं और सतहत्तर नंबर प्रश्न आपके सामने से भाग गया।
कह रहा है कि चित्रकारों को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करिए और जो कालक्रम यहाँ पे निकल के आ रहा है वो आ रहा है जियोतो फ्रा एंजेलिको और मसाचियो और बोतिसल्ली, ये सही क्रम यहाँ पे दिख रहा है। अठहत्तर नंबर प्रश्न कह रहा है कि वान, जॉन वान आइक का सबसे प्रसिद्ध चित्र दी आर्नोलिफिन दी आर्नोलिफिन पोर्ट्रेट किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो ये आपका प्रतिनिधित्व करता है प्रारंभिक फ्लेमिश चित्रकला के प्रकृतिवाद का, और दूसरा ये प्रतिनिधित्व करता है परिणय शपथ को निरूपण करने का, और ये करता है अर्ली रेनेसां की दुर्लभ पूर्ण आकार छवि बनाने का। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा, एक, दो और चार। आज का आखिरी प्रश्न आप सभी के सामने आ रहा है। कह रहा है कि आ, कुछ कलाकारों के नाम दिए गए हैं, इनको कालक्रम के अनुसार मैनेज करना है। तो सबसे पहले आ जाएगा गिबर्ती, लारेंजो गिबर्ती, इसका जो समय है तेरह सौ अठहत्तर है। और दूसरे पे आ जाएगा जियोत्तो, जियोत्तो का है बारह सौ बारह सौ भाई बारह सौ सड़सठ है, हाँ। और तीसरे पे आ जाएगा दोनातेल्ला, और इसका टाइम पीरियड है तेरह सौ छियासी, तेरह सौ छियासी। और लास्ट में माइकल एंजल को आपका आ जाता है चौदह सौ पचहत्तर। तो यहाँ पे जो कालक्रम सही बैठेगा ना वो जियोत्तो मतलब दो पहले आगे होगा और ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। तो इतनी सी बातें थी। और ये आपके सामने चित्र है द टेम्पेस्ट का, जिसको मैंने बताया अभी। <clears throat> तो मैं ये कह रहा था कि आज इतने ही प्रश्न कंप्लीट हो, हो गए हैं। तो आप लोग अपनी पढ़ाई को आगे रखिए, कंटिन्यू रखिए, और पढ़ाई को आगे रखने के क्रम में आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर आप लोग ज़रूर करा दीजिए, ठीक है। आप ही लोगों के सहयोग से ये सब चीज़ें संभव हो पाती हैं। आप लोग सह, सह, सहयोग करेंगे, सपोर्ट करेंगे तो हमें भी प्रेरणा मिलती है काम को बेहतरीन तरीके से करने का। नहीं तो मन उदास सा रहता है और चीज़ें अच्छे से नहीं हो पाती। उदास मन से कौन कब काम कर पाया है। <clears throat> तो आप सभी के सहयोग का की हम आकांक्षा करते हैं और आप सभी का इतना ही सहयोग है। चैनल को सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।